Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। हेलो दोस्तों, आप लोगों ने कभी न कभी बियर जरूर पी होगी या बियर के बारे में सुना तो जरूर होगा। कहा जाता है कि बियर पीने के बाद इंसान को हल्का नशा हो जाता है और वो बहुत ही अच्छा और मज़ेदार महसूस करता है। लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि नशे के लिए पी जाने वाली बियर फैक्ट्रियों में कैसे बनाई जाती है? तो चलिए इस वीडियो में हम आपको लाइव समझाते हैं कि बियर कैसे बनाई जाती है। सबसे पहले तो आपको ये बता देते हैं कि बियर बनाने के लिए मुख्य सामग्री में पानी, अंकुरित किया हुआ अनाज जिसमें चावल, गेहूं या जौ हो सकते हैं और खमीर भी शामिल है। बियर में कड़वा स्वाद डालने के लिए होप नाम के पौधे के फूल भी सड़ाकर मिलाए जाते हैं। चावल, गेहूं, जौ, खमीर और होप के फूलों को मिलाकर कई घंटों तक पानी में उबाला जाता है। पानी में अनाज को उबालने से पानी पूरी तरह से अनाज के द्वारा सोख लिया जाता है। फिर इस अनाज को बाहर निकालकर सुखाया जाता है। सुखाने के बाद इस अनाज को भट्टियों में डालकर एक सही तापमान पर कड़क कर लिया जाता है। फिर जब यह अनाज कड़क हो जाता है तो इसको ग्राइंडिंग मशीनों में डालकर पीस लिया जाता है। जब इस अनाज को पीसने के बाद पाउडर बन जाता है तो इस अनाज के पाउडर को गुड़ और चीनी वाले मीठे पानी में डाल दिया जाता है और इसको 24 घंटों तक इस गुड़ और चीनी के पानी में ही छोड़ दिया जाता है। फिर इस अनाज का पाउडर 24 घंटे तक गुड़ और चीनी के पानी में सड़ना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से स्पिरिट बनने लग जाती है, जिसको पाइप के द्वारा दूसरी तरफ से निकाल लिया जाता है। खमीर मिलाने की वजह से सड़ने की यह प्रक्रिया तेज हो जाती है। स्पिरिट को छानकर टैंकों में भर दिया जाता है और इस स्पिरिट को तीन महीने तक लोहे के बर्तनों में भरकर रख दिया जाता है। तीन महीने बाद बियर बनकर तैयार हो जाती है, जिसको लोहे के बर्तनों में से निकालकर बोतलों में पैक कर लिया जाता है और मार्केट में बेचने के लिए भेज दिया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से खमीर को अनाज में मिलाकर और होप पौधे के फूलों को मिलाने से तीन महीने में बियर बनकर तैयार हो जाती है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।